सीरियल की बवों को हमेशा परिशानी में रहना चाहिए और अगर कोई नई परिशानी ना मिले तो पुरानी परिशानी को भी वापस बुलाना चाहिए कुछ यही सोचते हैं आज के क्रियेटर्स तभी तो देखिए प्रिशा के लिए परिशानी आ गई है वो भी पुरानी ल झाल झाल ऐसा होना कोई नई बात नहीं है सीरियल में जब पुराने किर्दारों को दो बारा बुलाया जाता है न तो भई ये समझ पाना मुश्किल होता है कि वो किर्दार सुधर कर आया है या विलन बन कर आया है देखिए प्रिशा की कहानी में भी कुछ ऐसा ही हो रहा है अर्मान जिसके साथ वो पूरे छे महिने रही थी उसकी पतनी बनकर हाला कि दोनों की भी शादी नहीं हुई थी लेकिन लोगों के सामने वो पती पतनी बनकर रहते थे वो अर्मान जिसने देखा कि पृषा की जिन्दगी में रूदर लौट आया है तब वो बन गया था पृषा का सरफिरा आशिक और अब सीधा साधा भूला भाला बनकर देखिए पृषा की जिन्दगी में लौट आया है और कह रहा है कि मुझे कैंसर है अब भी अर्मान अगर कैंसर है तो डॉक्टर से इलाज करवाओना इधर पृषा को बता कर क्या आप कैंसर से जीत जाओगे इधर पृषा अर्मान से मिल रही है तो पीछे पीछे रेवती भी आ पड़ी है और देखिए कैसे वो तस्वीरे खीच रही है अर्मान और पृषा की तो वही देखने आई हो कि क्या चल रहा है पृषा का क्या चल रहा है चुप चुप के कैफे में किसी किसे मिलने आई है रूदर को बताया भी नहीं है हाथ भी पकड़ लिया है साथ में तो मुझे तो प्रूफ मिले और मैं तो फोटो भी खीच के रखा है अब ये जाएग कि आप कोईने कोई बहाना ढून रही है ताकि प्रिशा रूदर से दूर हो जाए लेकिन ऐसा हो पाना मुश्किल लगता है आप से पहले बहुत से लोगों ने कोशिश कर ली लेकिन वो कर नहीं पाए अब आपको भी देख लेते हैं कि आप इसमें किस हद तक काम्याब होत ही है हिम मुंबई से कैमरमें सुजीत मिश्रा के साथ एबिपी न्यूज रिपोर्ट आपको रखे आगे